दोस्तों आज की वीडियो के अंदर डिस्कशन करने वाले हैं, अगर आप SIP करते हैं, कहीं भी करते हैं, कोई फंड आपने लिया हुआ है, इंडेक्स फंड के अंदर करते हैं, कहीं भी किसी तरीके की SIP अगर आप करते हैं, तो हमेशा यह होता है कि हम इसको hedge नहीं कर पाते। यानी अगर मार्केट टूट रहा है, जैसे कि 2020 में कोरोना के टाइम पे मार्केट नीचे गया, 40% तक नीचे गया, portfolio 50-60% तक नीचे गए, तो उस कंडीशन में क्या हम hedge कर सकते हैं portfolio को? क्या हम कोई प्रोटेक्शन ले सकते हैं जिससे हमारा पैसा ज़्यादा ना टूटे या ज़्यादा नुकसान हमें ना हो? क्योंकि हमारा इनिशियल बेसिस पे कॉन्फिडेंस लूज हो, लूज हो जाता है और काफ़ी लोग इस पैनिक के अंदर आकर के मार्केट से अपना विड्रॉल कर लेते हैं, पैसा नुकसान बुक कर लेते हैं। तो मैं नहीं चाहता कोई इस तरीके का मार्केट में नुकसान बुक करे, क्योंकि होता क्या है, मार्केट धीरे धीरे ठीक हो जाती है, एक टाइम एक टाइम मार्केट लेती है कई बार, वो टाइम के बाद वापस मार्केट ऊपर चली जाती है। और जब आप SIP कर रहे होते हो तो नीचे के लेवल पे भी खरीद रहे होते हो, तो वो कहीं ना कहीं एवरेज आउट तो होती है आपकी पोजीशंस, लेकिन फिर भी क्या हम hedge करके अपने portfolio को प्रोटेक्ट कर सकते हैं? तो आज की वीडियो में दोस्तों ये डिस्कशन करने वाले हैं। चाहे आपका फंड 2 लाख हो, 3 लाख हो, 4 लाख हो, 5 लाख हो, फ़र्क नहीं पड़ता। मैं आपको hedge बता दूंगा कि hedge आप इस तरीके से कर सकते हैं। और मैं आपको ये तो नहीं कह रहा कि 100% आप मार्केट में बिल्कुल सेफ एंड हो जाओगे, लेकिन फिर भी टेंशन फ्री वाला काम आपका हो जाएगा। मार्केट के अंदर आप लंबे टाइम तक प्ले कर पाओगे, आपको एक कॉन्फिडेंस भी रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं, जानते हैं किस तरीके से SIP वाले, फंड वाले आ, किस तरीके से अपने आप को hedge कर सकते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. सबसे पहले दोस्तों हमें यह समझना पड़ेगा कि आपके पास Capital कितना है, क्योंकि जितना आपके पास Capital है आपकी हेजिंग कॉस्ट भी उस तरीके से ही डिसाइड होगी, क्योंकि आप ज़्यादा हेजिंग कॉस्ट मार्केट के अंदर नहीं दे सकते अगर आपका Capital कम है। तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपका Capital कितना है। फॉर एग्जाम्पल किसी का Capital 5 लाख है, SIP करके उसने इतना वेल्थ क्रिएट कर ली है कि 5 लाख हमारे पास फंड हो गया है, ठीक है। अभी छोटे अमाउंट का भी एग्जांपल ले लूँगा, 5 लाख का मैंने एक एग्जांपल लिया है। तो 5 लाख में अगर हम मार्केट रिटर्न की बात करें, निफ्टी के अगर रिटर्न की बात करें, तो सी ए सी ए जी आर के रूप में लगभग 12% का निफ्टी का आज का रिटर्न है, ठीक है। तो 12% के आसपास मार्केट देता हुआ आ रहा है। तो अगर 12% मार्केट देता हुआ आ रहा है, कभी कभार ये ज़्यादा दे देता है, कभी कभार कम दे देता है। सिर्फ निफ्टी की बात कर रहे हैं, स्मॉल कैप मिड कैप और ज़्यादा देते हुए आ रहे हैं। लेकिन अगर हम 12% निफ्टी की बात करें तो हम मार्केट को 2% से ज़्यादा हेजिंग कॉस्ट नहीं दे सकते। यानी अगर 5 लाख से अगर मुझे 12% साल का रिटर्न मिल रहा है मार्केट में, तो 5 लाख का कितना हो गया 12%, 60,000 रुपये हो गया, है ना, ठीक है। और अगर मैं 2% साइड कर लूँ तो लगभग 10,000 हो गया, है ना।
तो दस हज़ार ही मार्केट के अंदर में इससे ज़्यादा हेजिंग कॉस्ट नहीं ले सकता, एक परसेंट या दो परसेंट। मैं ऐसा तो नहीं कर सकता ना कि साठ हज़ार रुपये की हेजिंग कर लूँ मार्केट के अंदर, ऐसा भी नहीं कर सकता। मैं बीस हज़ार की हेजिंग कर लूँ, ऐसा भी नहीं हो सकता, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा हेजिंग कर लूँगा मार्केट के अंदर तो मेरा रिटर्न और कम हो जाएगा। तो मुझे हेजिंग कम करनी है। काफ़ी लोग कहेंगे सर दो पर, बारह परसेंट तो मिल ही रहा था, बारह में से दो परसेंट आपने हेजिंग में लगा दिए, दस ही परसेंट बचे, तो इससे अच्छा तो मैं एफडी वगैरह करा लेता हूँ ना, आठ परसेंट तो मिल ही जाता है, मार्केट का रिस्क भी क्यों ले। देखिए बारह परसेंट सी ए जी आर मार्केट का ज़रूर आ रहा है, लेकिन कभी कभार रिटर्न्स आपके ज़्यादा हो जाते हैं, और ये मैंने कंसिडर करा है सिर्फ निफ्टी फिफ्टी के अकॉर्डिंग, है ना। मैं अगर बाकी इंडेक्स की बात करूं, थोड़े स्मॉल कैप की बात करूं, तो वहाँ अठारह परसेंट बीस परसेंट का सी ए जी आर भी है। एन वी ट्वेंटी का अगर आप देखेंगे अठारह परसेंट, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी का देखेंगे सोलह परसेंट। तो डिपेंड करता है कि आपके पास फंड कौन सा है, मैं उसके ऊपर डिबेट नहीं कर रहा, मैंने सिर्फ निफ्टी का एग्जाम्पल ले लिया है। आप इस स्ट्रेटेजी को किसी भी फंड के अंदर अप्लाई कर सकते हैं और ये आपके portfolio को hedge करने में हेल्प करेगी, ठीक है। तो मान लेते हैं कि आपका पंद्रह परसेंट का रिटर्न आ रहा है किसी फंड में, ठीक है, तो दो परसेंट हेजिंग कॉस्ट, तेरह परसेंट ही आपके पास रिमेनिंग बचा ना। अभी दो परसेंट जो है ना ये आपका वेस्ट नहीं जा रहा है, ये वेस्ट इसलिए नहीं जा रहा है क्योंकि ये जो हेजिंग कॉस्ट है जिस टाइम मार्केट गिरेगी तो ये आपको देगा बम्पर प्रॉफिट, मतलब ये आपको हो सकता है कि दस हज़ार के एक लाख रुपए दे दे या दो लाख रुपए दे दे, तो आप उसको री इन्वेस्ट कर सकते हो, फिर देन उसके बाद जब मार्केट ऊपर जाएगी तो वो वेल्थ क्रिएट आपकी हो जाती है। तो ये हेजिंग कॉस्ट भी आपकी बेकार नहीं जाती है, कभी ना कभी आपको प्रॉफिट दे जाती है। तो आपका ऐसा नहीं कि रिटर्न आपका लॉन्ग टर्म में कम हो जाएगा, रिटर्न आपका अच्छा हो जाएगा, बल्कि बढ़ जाएगा। अब मान लेते हैं कि आपके पास पाँच लाख की कैपिटल है, तो पाँच लाख की कैपिटल का मैंने दो परसेंट निकाल लिया दस हज़ार। मान लेते हैं कि आपके पास पाँच लाख की कैपिटल भी नहीं है, आपने अभी एस I P करके सिर्फ दो लाख की वेल्थ क्रिएट करी है, ठीक है। अगर आपने दो लाख की वेल्थ क्रिएट करी है तो दो लाख का दो परसेंट निकाल लीजिए, जो होता है चार हज़ार। तो चार हज़ार आपकी हेजिंग कॉस्ट हो गई। आप इससे ज़्यादा नहीं दे सकते, हद से तीन परसेंट दे देंगे, हद से चार परसेंट दे देंगे, उससे ज़्यादा नहीं, उससे ज़्यादा हेजिंग हम नहीं लगा सकते। तो दो परसेंट हम आइडल अमाउंट मार्केट में लेकर के मान रहे हैं। तो जितना भी आपका फंड है उसका एक सबसे पहले दो परसेंट हिस्सा देख लीजिए कि ये आपका हेजिंग कॉस्ट के अंदर लगने वाला है। मतलब जब आप hedge करोगे तो इतनी कॉस्टिंग आपको देनी पड़ सकती है। अब यहाँ पर दोस्तों मैं मल्टीपल आपको स्ट्रेटेजीज बता रहा हूँ, एक एक करके देखना, आपको समझ में आएगा किस तरीके से मार्केट में hedge कर सकते हैं। सबसे पहले हम नॉमिनल हेजिंग की बात करते हैं जो हम ऑप्शन के थ्रू कर सकते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए स्ट्रेटेजी बिल्डर में जाते हैं और एग्जाम्पल लेते हैं, किसी के पास दो लाख का एसआईपी अमाउंट है, एक फंड उसने क्रिएट करा है, एसआईपी वो कर रहे हैं रेगुलर और वो hedge करना चाहते हैं, उनको डर लगता है बीच बीच में कि अगर मार्केट गिर गया तो क्या करेंगे। तो उस कंडीशन में आप मार्केट में क्या कर सकते हैं, hedge करने के लिए भी निफ्टी को चूज कर सकते हैं, चाहे आपका किसी भी फंड के अंदर पैसा लगा हुआ है, क्योंकि हर फंड मार्केट के अंदर ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, हर इंडेक्स के मार्केट के अंदर ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है, तो निफ्टी हमारे पास एक अच्छा चॉइस है जिसके थ्रू हम अपने portfolio को hedge कर सकते हैं। यानी अगर निफ्टी गिर रहा है तो ऑल ओवर सब कुछ ही गिर रहा होगा, कोई कम कोई ज़्यादा, और निफ्टी बढ़ रहा है तो सब कुछ ही बढ़ रहा होता है, कोई कम या ज़्यादा, है ना। अमूमन ऐसे ही होता है। हमारा बेंचमार्क है ना निफ्टी फिफ्टी, इसके अंदर सभी इंडस्ट्री के स्टॉक्स होंगे, पचास स्टॉक्स है, तो जिस जिस इंडस्ट्री के स्टॉक्स होंगे, सभी इंडस्ट्री के स्टॉक्स होंगे, सभी मिलकर के इसको ऊपर उठा रहे हैं। तो ऑल ओवर मार्केट का बुलिश और बेरिश sentiment निफ्टी डिसाइड करता है। तो किसी भी फंड में आपने पैसा लगाया हुआ है तो आप निफ्टी के थ्रू मार्केट के अंदर hedge कर सकते हैं। इवन अगर आपने सिर्फ बैंक्स में पैसा लगाया हुआ है तब भी आप निफ्टी के थ्रू hedge कर सकते हैं। अगर सिर्फ आईटी में पैसा लगाया हुआ है तो तब भी आप निफ्टी के थ्रू hedge कर सकते हैं। चलिए आप बात करते हैं कैसे। अब build and new custom strategy पर हम जाते हैं। सबसे पहले हम एक कॉन्ट्रैक्ट लेंगे। सबसे पहली स्ट्रेटेजी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ hedge करने की। आ, सबसे पहले आपको ये देखना है कि एवरी ईयर आप hedge करिए, एवरी मंथ hedge करने की कोशिश मत करिए क्योंकि कॉस्टिंग आपकी ज़्यादा बढ़ती है। तो आपको ट्राई ये करना है कि एक साल का मिनिमम एक प्रोस्पेक्टिव लेकर चले। अब देखिए इस साल के दो महीने रह गए, है ना, तो मैं क्या करूंगा नेक्स्ट ईयर यानी 2025 दिसंबर वाले कॉन्ट्रैक्ट को मैं ओपन करता हूं निफ्टी के। अब यहाँ पर देखिए मैंने क्या करा, 2025 वाला जो कॉन्ट्रैक्ट है आ, इसके 400 दिन बचे हैं, 400 डेज बचे हैं, 414 डेज बचे हैं एक्सपायर्ड होने के। तो अब मेरे पास एक साल का मैं एक हेजिंग प्रोटेक्शन लेना चाहता हूँ, एक इंश्योरेंस के रूप में मार्केट के अंदर मैं लेना चाहता हूँ। अब देखिए मार्केट कहाँ चल रहा है, मार्केट चल रहा है 24,000 निफ्टी, ठीक है। तो मेरा फंड मान लेते हैं 2 लाख है मार्केट के अंदर, ठीक है। SIP करके हमने मार्केट के अंदर 2 लाख की वेल्थ वेल्थ क्रिएट करी है और हम अपनी SIP रेगुलर कर रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो SIP रेगुलर कर रहे होते हैं, मंथली कर रहे हैं या वीकली कर रहे हैं, जैसे भी आप कर रहे हैं, तो सबसे पहले आप ऑलरेडी अपने आप को एक hedge पोजीशन में ऑलरेडी आप लेकर के आते हैं। कैसे? क्योंकि अगर मार्केट गिर रहा होता है तो आप नीचे के लेवल पे SIP कर रहे होते हैं, मार्केट और गिर रहा होता है तब भी आप नीचे के लेवल पे SIP कर रहे होते हैं, और गिरता है और फिर आप SIP करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपके नीचे के लेवल पे बाइंग होती है, तो आपका जो पोजीशन है ना, जो आपने यहाँ पर बाय करा वो नीचे नीचे खिसक रहा होता है एवरेज प्राइस। तो SIP का एक hedge पॉइंट तो ऑलरेडी हो रहा होता है जो SIP कर रहे हैं। फिर भी अगर बड़ा कैपिटल इकट्ठा हो गया तो कैसे कर सकते हैं, समझते हैं। देखिए अगर आपका छोटा कैपिटल है, 2 लाख है, 2 लाख में मैंने बोला 2% आप हेजिंग कॉस्ट निकालिए जितनी भी आपकी कैपिटल है, तो 2 लाख की दोस्तों हेजिंग कॉस्ट आपकी लगभग आती है 4000। तो आपको एक ऐसा पुट बाय करना है जिसकी कॉस्टिंग 4000 रुपये हो, सिंपल। तो आप क्या करिए, नीचे की तरफ आइए, जैसे कि देखिए 20,000 वाला ये कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है, और इसको मैंने यहाँ बाय कर लिया, ठीक है। तो इसके लिए मुझे कॉस्टिंग लगी लगभग 5000, 5000 रुपये में मुझे ये पुट मिल जाएगा। इस पुट को मैं बाय कर सकता हूँ। खरीदा कौन से लेवल का है, 20,000 लेवल का। अब आप कहेंगे जी 20,000 का लेवल बहुत नीचे का खरीदा, ये तो जीरो हो जाएगा। देखिए ऐसा नहीं है, अगर मार्केट क्रैशिंग के लिए आप ले रहे हैं कि मार्केट क्रैश करे तो आपको प्रोटेक्शन मिले, तो अगर मार्केट क्रैश करती है तो 2020 में 40 परसेंट तक मार्केट क्रैश करी थी, 2008 आठ में 50-60 परसेंट के आसपास मार्केट क्रैश करी थी, निफ्टी क्रैश कर गया था, है ना। तो अगर आप मार्केट में क्रैश हो रहे हो, मान लेते हैं कि मार्केट यहाँ से थर्टी परसेंट क्रैश करती है, फॉर एग्जाम्पल थर्टी परसेंट, तो मान लेते हैं मार्केट यहाँ से थर्टी परसेंट क्रैश कर रही है, इसमें आएगा नहीं दोस्तों इतना, तो यहाँ मैं लगा रहा हूँ लगभग, तो मैं यहाँ फिगर लगा रहा हूँ लगभग एक अट्ठारह हज़ार की, ठीक है ना। तो मान लेते हैं मार्केट अट्ठारह हज़ार पर आती है, क्रैश करती है, ठीक है, लगभग पच्चीस परसेंट यहाँ से अगर मार्केट क्रैश करती है तो क्या होगा। अगर दोस्तों पच्चीस परसेंट मार्केट क्रैश करती है तो ये जो पाँच हज़ार रुपये का पुट आपने बाय करा था ना, ये पाँच हज़ार रुपये का पुट आपको पैसे दे रहा है एक्सपायरी पर forty four thousand rupees, forty four thousand, ठीक है, आपको ये चवालीस हज़ार रुपये दे देगा, ठीक है, क्लियर है। अब आपको मिल गए चवालीस हज़ार रुपये। अब हो, होगा कैसे, जरा समझने की कोशिश करते हैं। चवालीस हज़ार आपको मिल गए, आपका जो portfolio दो लाख का था, ठीक है, निफ्टी गिर गया पच्चीस परसेंट, ठीक है, मान लेते हैं आपका portfolio गिर गया था पैंतीस परसेंट, भाई थोड़ा सा आपका portfolio वॉलेटाइल था, पैंतीस छोड़िए चालीस परसेंट गिर गया, फोर्टी परसेंट गिर गया, तो आपके दो लाख रुपए आपके कितने रह गए थे, एक लाख बीस हजार, ठीक है, एक लाख बीस हजार रह गए थे। लेकिन अगर आपने प्रोटेक्शन ली होती तो अठारह हजार के लेवल पर आपको पैंतालीस हजार मिलते, तो आप यहाँ पर पैंतालीस हजार अपने प्लस कर लीजिए, तो आपके लगभग हो गए एक लाख पैंसठ हजार। क्लियर है? यानी आपको प्रॉपर नुकसान नहीं हुआ अस्सी हजार रुपये का, आपका नुकसान कम हो गया क्योंकि आपकी कैपिटल कम थी, इसी वजह से आप हेजिंग लॉट के हिसाब से नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी आप काफी हद तक अपने आप को hedge कर पाए मार्केट के अंदर। आपका अस्सी हजार के नुकसान की जगह आपका सिर्फ चालीस पैंतालीस हजार ही मार्केट के अंदर नुकसान हुआ, क्योंकि पाँच हजार तो कॉस्टिंग भी लग गई है उसको बाय करने की, तो पचास हजार बेसिकली आपको आता है, लेकिन पैंतालीस हजार आया, यानी पैंतालीस हजार तो आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाए ना। तो दो लाख की कैपिटल आप देखिए कि एक लाख बीस हजार हो जाए वो देखना ज़्यादा कंफर्टेबल है, या दो लाख की कैपिटल एक लाख पैंसठ हजार हो जाए वो देखना ज़्यादा कंफर्टेबल है। अब मुझे पता है कि अभी यहाँ पर मेरे साथ क्वेश्चंस आने वाले हैं, सर मार्केट क्रैश तो दस साल में एक बार करती है, है ना, तो दस साल में एक बार अगर मार्केट क्रैश कर रही है तो आ, ये तो आठ से नौ बार तो ये ज़ीरो हो जाएगा, पाँच हज़ार रुपये हमारे तो पचास हज़ार रुपये ऐसे ही लग गए, दो लाख में से पचास हज़ार काटो डेढ़ लाख तो वैसे ही रह गए। अब यहाँ पर देखिए समझने की कोशिश करिए, क्लियरली समझिए। मैं आपको नो कॉस्ट वाला तरीका भी बताऊंगा जिसमें कॉस्टिंग नहीं आएगी आपकी, लेकिन कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है, तो जरा यहाँ समझने की कोशिश करिए। मान लेते हैं कि दस साल में एक ही बार क्रैश आता है, मान लेते हैं, तो हर साल कितना दे रहे हो, पाँच हज़ार दे रहे हो, दस साल में कितना दिया? पचास हज़ार दिया। एक बार क्रैश आया, वसूल हो गए पैसे, वसूल हो गए ना, तो पहली बात तो वसूल हो जाएंगे। दूसरा इसमें क्या होता है, मान लेते हैं भगवान ना करे कोई क्रैश आ रहा है और क्रैश के टाइम अगर हम मान लेते हैं कि क्रैश हो गया और यही सिनेरियो सेम सिनेरियो है, यानी निफ्टी गिरा मान लेते हैं पच्चीस तीस परसेंट, आपका portfolio चालीस परसेंट गिर गया और चालीस पच, चालीस पैंतालीस हज़ार रुपये आपके पास आ गए। अब आपका बचा है एक पैंसठ। मान लेते हैं मार्केट जहां से गिरा था ना उसी पॉइंट पर वापस आ गया, सेम पॉइंट पर जहां से मार्केट गिरा था सेम पॉइंट पर मार्केट वापस आ गया, यानी 40 परसेंट जो आपका portfolio था वो वापस ऊपर चला गया, 40 परसेंट इंक्रीमेंट हो गई। तो आपके एक लाख बीस हजार वापस दो लाख हो गए होंगे, क्लियर है। लेकिन आप ये भूल गए कि आपने पैंतालीस हजार कमाए थे जो मार्केट के अंदर री इन्वेस्ट कर दिया आपने, वापस आपने एक आ, एक लाख बीस हजार पे जो भी माल था वापस आपने री इन्वेस्ट कर दिए। तो आप इसमें देखिए पैंतालीस हजार का फोर्टी परसेंट और प्लस करिए, प्लस फोर्टी परसेंट करिए, तो मैं मोटा मोटा लगा लेता हूँ अठारह हज़ार रुपये के आसपास होना चाहिए, मैं गलत भी हो सकता हूँ। फोर्टी परसेंट अगर मैं प्लस करता हूँ तो अठारह हज़ार के आसपास होगा, तो इसके अंदर मैं प्लस करूँ तो लगभग six and sixty three thousand plus sixty three thousand. अब ये दोस्तों आपकी वेल्थ क्रिएट होगी, यानी अब आपका जो Capital है वो दो लाख तिरसठ हजार रुपये बन गया, और जिसने hedge नहीं करा था उसका दो लाख का दो लाख ही रहा। आपने hedge करा हुआ था और री इन्वेस्ट कर दिया था, इसी वजह से आपका Capital बढ़ गया। तो जिनका दो लाख तक की Capital है वो भी मार्केट में hedge कर सकते हैं। आप कहते हैं जी हमारे तो एक ही लाख की Capital है। देखिए बहुत कम Capital के अंदर इतना रिस्क नहीं होता है, क्योंकि अगर आप एक लाख की वेल्थ के अंदर भी अगर दो हज़ार दो हज़ार रुपये की SIP भी कर रहे हो ना हर महीना, तो वो SIP ही आपको hedge कर देगी। तो बहुत ज़्यादा आपको घबराने वाली बात नहीं है। हेजिंग की जरूरत तब पड़ती है जब हमारा अमाउंट थोड़ा बड़ा हो जाता है, तो बड़े अमाउंट के लिए ज़्यादा जरूरत है। तो दो लाख भी मैंने काफ़ी कम Capital गिनी है। आप इससे कम Capital पे ज़्यादा हेजिंग की सोचिए भी मत कि अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, क्योंकि SIP आप कर रहे हैं, मान लेते दो दो हज़ार रुपये हर महीने लगा रहे हैं, तो वो ऑटोमेटिक hedge हो जाएगा, तो उसमें ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। अब चलिए बात करते हैं कि हमें पाँच हज़ार भी नहीं देने मार्केट को। मुझे ऐसा तरीका बताओ कि मैं पाँच हज़ार भी मार्केट के अंदर बचा सकूं, तो कैसे बच सकते हैं जरा समझते हैं। तो यहाँ पर एक काम करते हैं, वापस जाते हैं build and new custom strategy, ठीक है। अब देखिए दिसंबर 2025 वाला कॉन्ट्रैक्ट लगा हुआ है, आपका फंड किसी भी तरीके का हो, आप निफ्टी के अंदर हेजिंग प्रोटेक्शन ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम यहाँ पर देखते हैं कि अभी हमने बाय करा था, वन सेकेंड, बीस हज़ार वाला बाय करा था ना, तो मान लेते हैं हमने बीस हज़ार वाला बाय कर लिया, जिसके लिए हमें दो सौ पाँच रुपये का प्रीमियम देना पड़ रहा है, जो लगभग पाँच हज़ार रुपये का है, ठीक है। मुझे ये पैसा नहीं देना, मुझे भाई जीरो कॉस्टिंग हेजिंग चाहिए, मैं कॉस्टिंग में पैसा नहीं देना चाहता। तो ठीक है, अगर आपको जीरो कॉस्टिंग हेजिंग चाहिए तो जीरो कॉस्टिंग हेजिंग तो आपको मिल जाएगी मार्केट में, लेकिन कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है। तो ये आपको पाँच हज़ार मार्केट में नहीं देने, आप क्या कर सकते हैं, दो सौ रुपये वाली कोई कॉल आप देखिए और उसको बाय कर लीजिए सिंपली। तो ये देखिए इकतीस हज़ार वाली एक कॉल है उसी नेक्स्ट ईयर की, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, इसको सेल कर दूंगा, शॉर्ट कर दूंगा। क्या करा मैंने, इसको शॉर्ट कर दिया। जब दोस्तों मैंने इसको शॉर्ट कर दिया तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का ग्राफ आपको बनता हुआ यहाँ दिखाई दे रहा है। अब ये दोस्तों आपकी हो गई जीरो कॉस्ट हेजिंग, यानी जो आपको पाँच हज़ार रुपये देने पड़ रहे थे ना, वो अब आपको देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इसके अंदर लिमिटेशन ये है कि अगर मार्केट अगले साल इकतीस हज़ार रुपये तक रहता है, इकतीस हज़ार, थर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ तक रहता है, तो आपको किसी भी तरीके की कोई कॉस्टिंग नहीं देनी है। लेकिन इकतीस हज़ार से ऊपर जाते ही निफ्टी के अंदर अनलिमिटेड लॉस स्टार्ट हो जाएगा, यानी आप उससे ज़्यादा मार्केट के अंदर पैसा नहीं बना पाओगे। अभी मार्केट कितने पर है? अभी मार्केट चौबीस हज़ार पर है। तो लगभग मैं कह रहा हूं कि छह हज़ार पॉइंट दूर, सिक्स थाउजेंड पॉइंट दूर की हम बात कर रहे हैं, जो लगभग लगभग तीस परसेंट होता है। तो अगर तीस परसेंट मार्केट आपका भाग गया और मान लेते हैं कि आपके कोई स्मॉल कैप फंड है या मिड कैप फंड है या मिक्स फंड है, तो ऑब्वियसली वो चालीस परसेंट तक भाग चुका होगा, तो आपको तब भी घबराने वाली बात नहीं है। और अगर मार्केट इकतीस हज़ार पर आ जाती है तो आपको सबसे पहला काम पता है क्या करना है? सबसे पहला काम आपको यह करना है कि आपको ये जो आपने कॉल बेची है ना, इसको एग्जिट कर लेना है। अगर मार्केट इकतीस हज़ार के आसपास आ रहा है, मान लेते हैं मार्केट तीस हज़ार के ऊपर भी आ गया, थर्टी थाउजेंड के ऊपर आ गया, कंफर्टेबली ट्रेड कर रहा है, तीस हज़ार पाँच सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो इकतीस हज़ार वाले में कोई प्रॉफिट आ रहा हो या लॉस आ रहा हो, कुछ भी आ रहा हो, आपको इसको निकाल लेना है और एग्जिट कर देना है। इससे आपको ज़्यादा उसमें टेंशन नहीं लेनी है। इससे क्या होगा, आपकी एक तो ज़ीरो, अगर मार्केट नीचे जाता है तो ये आपकी ज़ीरो कॉस्ट हेजिंग है, क्योंकि जो आपने दो सौ रुपये यहाँ दिए ना, वो इसने कमा करके दे दिया आपको, और बीस हज़ार से नीचे मार्केट जितना जाएगी उतना आपको यहाँ से पैसा मिलता रहेगा, जैसे कि आप ग्राफ के अंदर देख रहे हैं। देखिए, ये देखिए जूम आउट, ये देखिए बीस हज़ार से नीचे जितना मार्केट जाएगी उतना आपको पैसा मिलता रहेगा यहाँ से। मार्केट अगर चालीस पचास परसेंट क्रैश पर जाती है तो वो प्रोटेक्शन आपको सेम मिलती रहेगी, अभी जो मैंने आपको एग्जांपल दिया था, लेकिन ये zero law zero cost hedging है। तो ये दोस्तों होगी दूसरी स्ट्रैटेजी, मैंने दो आपको बता दी है। अब मैं आपको बताऊंगा तीसरी स्ट्रैटेजी जो हेजिंग आप कर सकते हो, और अमूमन सब जानते हैं, सब इसको मार्केट में अप्लाई भी करते हैं, तो ज़रा समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब मान लेते हैं दोस्तों आपकी जो कैपिटल है वो दो लाख है, ठीक है। मैंने मैंने सारे एग्जाम्पल दो लाख के हिसाब से लिए, क्योंकि हमारे ज़्यादातर व्यूअर्स जो है वो ज़्यादा फंड नहीं होता है और ऑब्वियसली हम एक कम कैपिटल एक रिटेल ट्रेडर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं और ज़रूर भगवान की इच्छा रहेगी तो बड़ा फंड बनाएंगे, बड़ी वेल्थ क्रिएट करेंगे। तो इसी दुआओं के साथ, प्रार्थना के साथ शुरू कर रहे हैं। अब यहाँ पर ज़रा ये समझने की कोशिश करिए, मान लेते हैं आपके पास दो लाख है, ठीक है, मार्केट क्रैश हो रहा है, हो जाने दो, लेकिन मैं मार्केट से एक सर्टेन अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट चाहता हूँ जो मेरे portfolio को प्रोटेक्ट करे। अब इसकी प्रोटेक्शन बहुत थोड़ी सी प्रोटेक्शन रहेगी, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको ज़्यादा बेनिफिट देगा। कैसे समझते हैं, मान लेते हैं मार्केट अभी चौबीस हज़ार के ऊपर बैठी है। अब इसके अंदर आपको रिस्क तो है ही मार्केट के अंदर। पहली बात, जब आप SIP कर रहे होते हो तो मैंने बोला आप ऑटोमेटिकली hedge कर रहे होते हो, क्योंकि नीचे के लेवल पर आप बाय करते रहोगे अगर मार्केट क्रैश हो रही है। आप अपनी SIP अगर नहीं रोकते हैं तो एक टाइम के बाद मार्केट रिकवर कर जाती है, अपने लेवल पे पहुंच जाती है, और जो नीचे के लेवल पे जो आपकी बाइंग होती है ना वो आपको प्रॉफिट दे जाती है। तो एक बेनिफिट आपको ये मिलता है। सेकेंडली, हम मार्केट में क्या कर सकते हैं, जैसे कि अभी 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 हमने देखा कि दो परसेंट की हमने मार्केट के अंदर कॉस्टिंग देखी है ना, दो परसेंट की कॉस्टिंग हमने देखी है। अब हम एक काम करते हैं, चार परसेंट की एक कॉस्टिंग लगाते हैं। मान लेते हैं दो लाख की कैपिटल है, दो लाख का चार परसेंट देखो कितना हुआ, तो लगभग आठ हज़ार रुपये होता है ना चार परसेंट। तो जो आठ हज़ार रुपये है, मैं एक ऐसी स्ट्रेटेजी चाहता हूँ कि मुझे ना चार परसेंट, तीन चार परसेंट ना एवरी ईयर मिलता रहे, मार्केट अगर नहीं बढ़ता है तो। तो मैं क्या करूँगा, चार परसेंट हमारा कितना हुआ लगभग ऑटोमेटिक अगर हम देखें तो मान लेते तीस हज़ार एक राउंड फिगर आ रहा है, ठीक है ना, थर्टी थाउजेंड। तो मैं क्या करता हूँ, थर्टी थाउजेंड वाली सिर्फ एक नेकेड कॉल शॉर्ट करता हूँ, और इसको हम कवर्ड कॉल कहते हैं, हम सभी जानते हैं इसके बारे में, लेकिन इसकी कैलकुलेशन समझने की कोशिश करना है। दो लाख की कैपिटल थी, दो लाख की कैपिटल का हमने एक हिसाब लगाया, तीन परसेंट कितना होता है, लगभग आठ हज़ार के आसपास। तो उसके आसपास जहां मुझे पैसा मिल जाए उसके आसपास की मैं कॉल शॉर्ट करूंगा, है ना, सिंपल सा कैलकुलेशन हमने करा है, ठीक है। तो हमने क्या करा, ये तीस हज़ार वाली क्या करी हमने शॉर्ट कर दी। जब हमने तीस हज़ार वाली शॉर्ट कर दी, अगर मार्केट तीस हज़ार से नीचे नीचे रहता है, नेक्स्ट ईयर दिसंबर का जो आखिरी एक्सपायरी है ऑप्शन का, अगर उसके नीचे नीचे रहता है तो मुझे ये पैसा मिल जाएगा, आ, ये देखिए seven thousand four hundred seventy five. अब काफ़ी लोग मुझसे ये कहेंगे सर ये फंड भी तो देना पड़ेगा ना, ये वाला जो फंड नीडेड है ये फंड कौन देगा? तो अगर आपका Mutual Fund है ना, वो Mutual Fund जो भी फंड है, इंडेक्स फंड है, आप उसको प्लेज कर सकते हो अपने ब्रोकर के पास। ब्रोकर से प्लेज करके फिर आप ये ऑप्शन ले सकते हो, है ना। तो आपको फंड अरेंज करने की जरूरत नहीं है, आपके फंड से ही पैसा आ जाएगा और प्लेज करके आपका ये काम हो जाएगा। तो वो प्रॉब्लम आपको नहीं होगी कि आपको अलग से कैपिटल चाहिए, अलग से कैपिटल लेने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। अब इसमें क्या है कि आपको साढ़े सात हज़ार पे मिल रहे हैं अगर मार्केट तीस हज़ार से नीचे नीचे रहती है। अब हमें डर है मार्केट क्रैश हो रहा है, तीस परसेंट चला गया, चालीस परसेंट चला गया, कब ऊपर जाएगा हमें नहीं पता। अब आप यहाँ देखिए, हमने लगभग चार परसेंट एक साल में यहाँ पर ले लिया, फोर परसेंट हमने यहाँ ले लिया। अगर दस साल तक मार्केट ऊपर नहीं बढ़ता, मान लेते हैं, मतलब ऐसा हुआ नहीं है आज तक, लेकिन मान लेते हैं कि दस साल तक मार्केट ऊपर नहीं बढ़ा, तो ये चार percent multiply by ten, forty percent का रिटर्न तो हम यहीं से कमा चुके हैं, फोर्टी परसेंट का रिटर्न प्लस एसआईपी जो आपने नीचे करी होगी, आपने अपना एवरेज प्राइस और लेकर के आए होंगे, यानी आपने जो भी कैपिटल लगाई उसका चालीस परसेंट तो आपने यहीं से निकाल लिया, तीस चालीस परसेंट तो हो गया ना hedge. जो आप पैसा कमाते जा रहे हो, आप चाहे तो री इन्वेस्ट कर लीजिए या अपने लिए यूज कर लीजिए, आपकी मर्जी आपको क्या करना है, लेकिन चालीस परसेंट तो हम मार्केट से कमा चुके हैं दस साल में, ठीक है। यही बीस साल में कितना कमा चुके होंगे, बहुत अच्छा कमा चुके होंगे। तो ये मार्केट में दोस्तों आप कर सकते हो। अब जैसे कि दो हज़ार आठ वाला जो क्रैश था मार्केट में, वो एकदम उठा नहीं था। जैसे कि आप ये देखिए दो हज़ार आठ में मार्केट में क्रैश, देखिए दो हज़ार बीस वाला जो क्रैश था ना, वो वी शेप क्रैश था, यानी एकदम नीचे गया, एकदम सडनली नीचे गया, सडनली ऊपर उठ गया, तो काम चल गया, ज़्यादा फर्क पड़ा नहीं। और अट्रैक्शन बहुत आया लोगों को, लोग कह रहे हैं अरे ये तो बहुत बढ़िया चीज़ है, मार्केट नीचे जा रही है, सडनली ऊपर जा रही है, इससे बेटर क्या हो सकता है। लेकिन अगर हम दो हज़ार आठ वाला क्रैश देखें ना दोस्तों, तो वो एकदम नहीं उठा है। अगर आप उसका हाई देखोगे ना, कब लगा उसको तोड़ने में, ये देखिए अभी मैं हाई दिखाऊंगा इसका, कब कब कंफर्टेबली कब तोड़ा है। देखिए दो हज़ार आठ में यहाँ का ही क्रैश आया था, ये देखिए दो हज़ार आठ वाला, ठीक है। हाई ब्रेक करने में कितने साल लगा दिए इसने, दो हज़ार चौदह के बाद मिड में आया है, बल्कि दो हज़ार चौदह के मिड में, तो लगभग सिक्स इयर्स मार्केट के अंदर इसने टाइम लगा दिया। अब आपका पैसा तो वहां की वहीं आ गया, लेकिन ये छः साल तक आपको क्या मिल रहा था, कुछ नहीं। आप इरिटेट हो चुके थे मार्केट के अंदर और आप शायद कोस रहे होंगे मार्केट को कि इससे अच्छा तो मैं बैंक में लगा, लगा लेता, इंटरेस्ट रेट ज़्यादा था उस टाइम, पैसा डबल हो चुका होता वहाँ। लेकिन यहाँ भी अगर आपका पैसा बन जाता, कैसे बन जाता, आपका पैसा बन जाता अगर आप ऊपर की कोई कॉल शॉर्ट कर रहे होते, जैसा कि मैंने अभी बताया कि बहुत दूर की कॉल आप आपने शॉर्ट कर दी जिसके अंदर आपको दो तीन परसेंट तक मिल जाए साल का। अगर तीन परसेंट आपको मिलता तो ये सिक्स ईयर प्लस मान लेते हैं अभी फोर परसेंट का हमने एग्जाम्पल लिया, फोर, तो ट्वेंटी फोर परसेंट का तो आपको रिटर्न मिल गया होता बीच में, जिसको आप बीच बीच में इन्वेस्ट कर चुके होते, यहाँ यहाँ इन्वेस्ट कर चुके होते, यहाँ कर चुके होते, तो आपकी एवरेज कॉस्टिंग ऑलरेडी नीचे आ चुकी होती। दूसरा, यहाँ पर जो आप एस I P continue कर रहे होते तो भी आपकी कॉस्टिंग नीचे आ चुकी होती। इसी वजह से अगर मार्केट यहाँ पर जो उठा है ना, यहाँ पर भी आपका पैसा डबल हो जाता, आपकी कॉस्टिंग काफ़ी नीचे आ जाती। तो ये दोस्तों आप मार्केट के अंदर बेनिफिट उठा सकते हैं। जिस तर, जिस तरीके से दोस्तों हम मकान खरीदते हैं और हम ये टेंशन नहीं लेते कि दस साल में नहीं बढ़ा, बीस साल में नहीं बढ़ा, हम इसी तरीके से कॉल को शॉर्ट करके एक ईयरली रेंट कमा सकते हैं। और जो रेंट यील्ड है नॉर्मली रेजिडेंशियल एरिया में ढाई तीन परसेंट ही मिलता है साल का, उससे ज़्यादा नहीं मिलता। हम प्रॉपर प्रॉपर्टी एप्रिसिएशन की बात ज़रूर करते हैं, लेकिन वो तो stock market में भी होता है ना एप्रिसिएशन तो। और प्लस एक कवर्ड कॉल वगैरह करके आप मार्केट से रेंट इनकम जनरेट कर सकते हैं। बस इसमें लिमिटेशन यही है कि अगर मार्केट जो आपने कवर्ड कॉल बनाई है, मतलब जिसको आपने शॉर्ट करा, जैसे कि यहाँ पर हमने देखा कि हमने तीस हज़ार वाली शॉर्ट करी, अगर तीस हज़ार से ऊपर मार्केट जाएगी तो आपको एक नुकसान होना शुरू होता है इसके अंदर। तो मैंने आपको पहले कहा कि अगर तीस हज़ार के आसपास मार्केट आ चुकी है तो ऑलरेडी आपका portfolio बीस पच्चीस परसेंट बढ़ चुका है, बीस पच्चीस परसेंट, तो वहाँ आपको ऑलरेडी अच्छा खासा प्रॉफिट आ चुका है। तो इसको काट के एक साइड कर दो, इसमें थोड़ा बहुत जो भी नुकसान होगा, मान लेते हैं कि ये आपको सात हज़ार रुपये वाली चीज़ दस हज़ार रुपये की हो गई या चौदह हज़ार रुपये की होगी, पाँच सात हज़ार का आपको नुकसान आ रहा है, कोई बात नहीं, लेकिन वहाँ आपको बहुत अच्छी वेल्थ क्रिएट हुई है, वहाँ पर आपका पैसा लगभग लगभग चालीस पचास हज़ार रुपये आपका बना है। तो कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है कभी कभार, तो ये काम आप कर सकते हो। तो मार्केट बढ़ रही है तब भी आप पैसा कमा रहे हो, और अगर दोस्तों मार्केट गिर रही है तो आप रेंट कमा रहे हो, तो आप थोड़ा रिलैक्स होकर के मार्केट के अंदर बैठ सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों मार्केट के अंदर एक रेंटल इनकम भी क्रिएट की जा सकती है। ये मैंने तीन तरीके आपको हैचिंग के बता दिए। अपनी कॉस्टिंग निकाल लो, कितना बड़ा आपका portfolio है, उसका दो परसेंट निकाल लो, दो परसेंट के आसपास की नेकेड पुट खरीद लो और हर साल खरीद कर बैठ जाओ। तो आपको दस बीस परसेंट तक का तो डेंट सहन करना पड़ेगा, लेकिन उसके बाद वो प्रोटेक्ट कर लेगा। दस बीस परसेंट बहुत ज़्यादा नहीं होता, आ, इतना हम सहन कर लेते हैं भाई। एक लाख का नब्बे हज़ार नब्बे हज़ार हो जाए, अस्सी हज़ार हो जाए, नीचे के लेवल पे भी खरीदते रहेंगे, काम चल जाएगा। उससे ज़्यादा क्रैश में डर लगता है तो वो प्रोटेक्ट कर लेगा। चलिए ठीक है। दूसरा, कॉस्टिंग नहीं देनी, एक पुट खरीद लो, जितने रुपए की पुट खरीदी है एक साल वाली, उतने रुपए की ही कॉल शॉर्ट कर दो। उससे क्या होगा, आप कॉस्टिंग नहीं देंगे, बस लिमिटेशन क्या है, जो कॉल दूर की शॉर्ट करी है उससे ऊपर अगर मार्केट जा रहा है तो उसको एग्जिट कर दो, क्योंकि उससे ऊपर आपको कॉल के अंदर नुकसान आना शुरू हो जाएगा। तीसरी कंडीशन, सिर्फ कॉल शॉर्ट करते रहो दूर की, आउट ऑफ द मनी की कॉल एक साल वाली शॉर्ट करते रहो, जिसको कवर्ड कॉल कहते हैं, और इससे आप एक ईयरली रेंट कमा सकते हो और अपने portfolio को hedge कर सकते हो। अब अपना अमाउंट आप देखिए क्या आपका अमाउंट है, उसका दो परसेंट निकालिए और कैलकुलेट कर लीजिए। अब आपकी मर्जी, आपको क्या करना है कैसे करना है। मैंने आपको तीनों चीज़ें बता दी है और सिंपल तरीका है, कुछ भी कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। कोई सा भी फंड हो, छोटा बड़ा, small cap, mid cap, micro cap, mix cap, flexi cap, whatever, कुछ भी हो, आपका ये काम चल जाएगा और इससे आप मार्केट को hedge कर लोगे। जितना दूसरे लोगों को नुकसान होगा नेकेड जिन्होंने बाय करा है, उससे आप काफ़ी प्रोटेक्टेड रहेंगे और हेजिंग कॉस्ट एक ना एक टाइम पर आकर के निकल जाती है, कवर अप हो जाती है। ऐसा नहीं कि हेजिंग कॉस्ट आपको हार्म करेगी, एक टाइम मार्केट में ऐसा आएगा वो आपके पैसे रिकवर कर जाएगी।
राइट। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर, उम्मीद करता हूँ क्लियरली समझ में आपको आ गया और हम समझाने में आपको कैपेबल हो पाए हैं। तो ये था दोस्तों तीनों स्ट्रैटेजी हैजिंग की, आपकी रिक्वेस्ट के ऊपर ये वीडियो बनाई है। उम्मीद करता हूँ कि आपके क्वेश्चन का आंसर मैंने सही तरीके से दे दिया। बाकी दोस्तों वीडियो वाइंड अप करने से पहले कुछ बुक के सजेशंस दिए मैंने आपको। ट्रेडिंग इन द जोर बुक जरूर पढ़ना, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, ये आपकी साइकोलॉजी को बहुत अच्छा करेगी। बाकी कुछ इन्वेस्टमेंट एंड trading strategies की बुक मैंने सजेस्ट करी है, आप चाहे तो इनको बाय करके और पढ़ सकते हैं, इससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी ट्रेडिंग के अंदर। दूसरा दोस्तों, अगर आप फ्री में इंट्राडे ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो हमने कोर्स डिज़ाइन करा है और ये सिर्फ करा हमारे सब्सक्राइबर्स के लिए। तो दो तीन काम करने हैं, चैनल सब्सक्राइब करना है, उसके बाद एक गूगल फॉर्म हमने दिया है, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में उसको फिल कर दीजिए, ये कोर्स आपको मिल जाएगा, मेल आईडी के थ्रू आ जाएगा, तीन कोर्सेज आएंगे, एंजॉय कर सकते हैं आप इसको। और यही था दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।